गणपति पूजा के लिए अभी तक आप सबने क्या-क्या बनाया? आप लोगों ने भोग के प्रसाद में अभी तक और क्या-क्या बनाया है? मोदक के अलावा मोदक भी एक नहीं कई तरह से बनाए जाते हैं और कई चीज़ों से बनाए जाते हैं। अलग-अलग दिन अलग-अलग तरह के प्रसाद अर्पित किया जाता है और मोदक भी कई तरह के बना करके उन्हें प्रसाद के रूप में चढ़ाया जाता है। तो आज मैं भी एक और मोदक की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। बनाना बिल्कुल आसान है और बहुत ही झटपट से बन भी जाएगा। तो इसके लिए मैंने लिया है दूध। तो दूध लिया है मैंने डेढ़ कप। कप से ही माप के मैंने लिया है, आप कटोरी से भी ले सकते हैं। और जिस कप से मैंने दूध लिया है उसी कप से मैंने एक कप इसमें चीनी डाल लिया है। तो मीठा थोड़ा बहुत आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसको हमें तब तक चलाना है जब तक ये चीनी अच्छी तरह घुल न जाए। आप चाहें तो आप पिसी हुई अगर आपके पास चीनी है तो आप उसे भी डाल सकते हैं। पिसी हुई चीनी डालेंगे तो वो जल्दी से घुल जाएगा और ये क्योंकि खड़ा चीनी है तो इसको घुलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और अब मैं ले लेती हूँ यहाँ पे खोया। खोया मैंने लिया है सौ ग्राम है, सवा सौ ग्राम है। मैंने थोड़ा सा किसी और काम के लिए निकाला था, दो सौ ग्राम था तो ये सवा सौ ग्राम खोआ है। इसे मैं डाल करके दूध में हल्का सा चला लेती हूँ। फ्लेम लो है अभी बिल्कुल, और इसे चला चला करके मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो जैसे जैसे आप चलाएंगे दबा दबा करके ना, वैसे वैसे ये दूध के साथ में घुलता चला जाएगा और अच्छी तरह ये बिल्कुल मिक्स होता चला जाएगा। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह मिक्स हो गया है अब। तो इसको तब तक आपको चलाना है जब तक ये अच्छी तरह बिल्कुल दूध के साथ में घुल न जाए। और यहाँ पे मैंने लिया है कटोरी से एक कटोरी है और ग्राम से ये भी सवा सौ ग्राम है। मैंने लिया है नारियल का बुरादा। तो नारियल का बुरादा भी आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप डेढ़ सौ ग्राम इसमें ले सकते हैं। मैंने सवा सौ ग्राम ही लिया है क्योंकि मैंने जितना खोया लिया है उतना ही मैंने इसमें नारियल का बुरादा लिया है, यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। और अब इसे चलाते जाना है आपको, चलाते रहना है कंटिन्यू, छोड़ना नहीं है आपको। और चलाते हुए इस तरह देखिए बिल्कुल ये दूध इसका सूख गया है। तो अब डाल लेना है एक चम्मच घी। वैसे इसमें घी की ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी आप अगर डाल लेंगे ना तो थोड़ा सा ये अच्छी शाइनिंग आ जाएगी इसके ऊपर में। और इसको अच्छी तरह फिर से मिक्स कर लेना है। और थोड़ा सा मैंने डाल लिया है इसमें इलायची पाउडर।
इलायची पाउडर वाला क्लिप ना थोड़ा सा कट हो गया है और यहाँ पे मैंने एक प्लेट में इसे निकाल लिया है। निकाल कर के इसे ठंडा होने के लिए पहले छोड़ देती हूँ थोड़ा सा फैलाकर। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे निकाल लिया है, बिल्कुल थोड़ा सा ही मैंने निकाला है, मुझे ज़्यादा की नहीं, एकदम थोड़े से की ज़रूरत है। और क्योंकि गरम-गरम है ना तो इसी में मैंने थोड़ा सा डाल लिया है कलर, ताकि ये अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। तो मैंने लिया है ग्रीन फूड कलर, आप चाहें तो और कोई कलर जैसे कि ऑरेंज फूड कलर ले सकते हैं, खाने वाला ये कलर है। और मैंने लिया है मोदक मोल्ड, इस तरह का सांचा मोदक बनाने वाला, और इसे थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लिया है। ऊपर मैंने थोड़ा सा ग्रीन जो बनाया है ना उसे मैंने ऊपर लगा लिया है और बीच में इस तरह सफ़ेद वाला पोर्शन लगा लिया है। तो इसको ना अच्छे से पहले ठंडा हो जाने दीजिएगा, तब इसको बनाइएगा, क्योंकि अच्छे से ठंडा हो जाएगा ना तो ये अच्छी तरह बन पाएगा। तो अब अच्छी तरह पीछे से भी लगा करके इसको बढ़िया से सील कर लीजिए। और हमारा ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना मोदक। तो इस तरह बनाएंगे ना, बहुत अलग-अलग डिज़ाइन में अलग-अलग तरह के आपको मिल जाएगा सोशल साइट पे, लेकिन मैंने बहुत सिंपल तरीके से ही बनाया है, लेकिन देखने में फिर भी ये अच्छा लग रहा है। तो आप भी इस तरह ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो सिंपल ही कलर, अ, ना यूज़ करके, और मैंने जो ऊपर इसमें हल्का सा डिज़ाइन डाला है वो ना यूज़ करके आप इसी तरह सिंपल बना सकते हैं। तो इसी तरह मैं अपने मोदक को पहले सारे मोदक को अच्छी तरह बना सकती हूँ। आप अलग-अलग कलर, अ, भी बना करके अलग-अलग तरह का बना सकते हैं, वो भी आप भोग में रखेंगे ना तो बहुत सुंदर लगेगा। तो कहते हैं ना कि पहले इंसान आँखों से खाता है, उसके बाद हाथों से खाता है। तो इसी तरह भोग प्रसाद जो भी हम बनाते हैं ना, तो पहले हम ये देखते हैं कि ये कितना सुंदर लग रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है, तब हम इसे भगवान को भोग लगाएंगे। तो ये देखिए आप इस तरह भी बना सकते हैं। मोल्ड को बंद करके ऊपर हरा वाला पहले डाल लीजिए और फिर इसमें जो सफ़ेद वाला है वो डाल लीजिए। तो ये भी देखिए बहुत आसानी से इस तरह भी बन गया है। तो आपको जैसी सुविधा लगे ना आप उस तरह मोदक बना लीजिए।
तो चलिए, मैंने तो अपना सारा मोदक बना करके तैयार कर लिया है। तो अब लेके चलती हूँ भोग के लिए। तो भोग के लिए थाली लगा लेती हूँ गणपति बप्पा के लिए। तो आपको कैसी लगी ये मोदक की रेसिपी? ये एकदम मुंह में घुल जाने वाली रेसिपी है और आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही स्वादिष्ट बन करके ये प्रसाद तैयार होता है। तो मैंने तो गणपति बप्पा के लिए प्रसाद तैयार कर ली है। ऊपर से एक एक गुलाब की पत्तियां मैंने लगा ली है। आप चाहें तो इस पे बादाम, काजू कुछ और भी लगा सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी में। तब तक के लिए take care and bye bye and Ganpati Bappa Morya.